Hello friends, तो आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ इमली और खजूर की चटनी की रेसिपी, जो आपके हर एक चाट के साथ, हर एक snacks के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। और बेस्ट थिंग तो ये है कि आप इसे चार से छः महीने तक स्टोर भी कर कर रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कप जितना पानी गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें डेढ़ सौ ग्राम जितना खजूर डाल दूँगी। तो हमें पहले खजूर को पाँच मिनट तक पका लेना है मीडियम फ्लेम पर। पाँच मिनट हो चुकी है और देखिए अब हमारा खजूर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर इमली डाल दूँगी। डेढ़ सौ ग्राम जितनी मैंने इमली ली है, जितना खजूर हो उतनी ही हमें इमली लेनी है। एक बार अच्छे से सब कुछ मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पका लेंगे। एक बार अच्छे से फिर से चला लेंगे और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हम अब लो कर देंगे। अब इसको ढककर हम और दस मिनट के लिए पका लेंगे। देखिए दस मिनट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि हमारी चटनी थोड़ी सी गाढ़ी भी हो गई है। अब हमारी चटनी ऑलमोस्ट तैयार है। अब हम इसे एक मिनट और पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। गैस मैंने बंद कर दिया और अब देखिए मैंने ठंडा कर लिया है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। मैंने यहाँ पर लगभग एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इस तैयार चटनी को हम मिक्सर ग्राइंड में मिक्सर में डालकर पीस लेंगे अच्छे से। देखिए मैंने यहाँ पर मिक्सर में डालकर इसे अच्छे से पीस लिया है। अब ऐसी कोई भी छन्नी लेकर आप इसे अच्छे से एक बार छान लीजिए।
देखिए अभी हमारी चटनी बहुत गाढ़ी है, तो अब हम इसमें लगभग दो कप जितना पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर। बहुत ही ज़्यादा आपको पतला नहीं बना लेना है इसको। मैं इसमें डाल दूँगी लाल मिर्च पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। अब हम इसे एक बार अच्छे से फिर से दो मिनट के लिए गैस पर चढ़ाकर पका लेंगे। गैस की फ्लो हमें लो ही रखनी है। एक बार गर्म हो जाए उसके बाद दो मिनट में ही आपकी चटनी का कलर जो है वो चेंज होने लगेगा। आप देख सकते हैं एकदम ग्लोसी सी चटनी हो जाएगी। हमारी टेस्टी सी चटनी तैयार हो चुकी है। आप इसे कोई भी एयरटाइट कंटेनर में भरकर चार से छः महीने तक आराम से स्टोर कर कर रख सकते हैं और किसी भी चाट या snacks के साथ एंजॉय कर सकते हैं।